और महाराष्ट्र के ठाणे से हत्या का सनसनीखेज मामला सामने आया है, जहां पर एक दोस्त ने दोस्त की धारदार हथियार से हत्या कर दी है। तो वहीं हत्या के आरोपी ने खुद ही पुलिस को घटना की सूचना दी है और अपने आप को पुलिस के हवाले कर दिया। घटना मुंबई से सटे कल्याण की बताई जा रही है। कोलसेवाड़ी पुलिस ने मामला दर्ज कर लिया है। पुलिस मामले की आगे की कार्रवाई में जुटी हुई है। बता दें कि उधारी का पैसा नहीं लौटाने पर दोस्त ने दोस्त की हत्या कर दी। दरअसल मृतक विपिन दुबे ने अपने दोस्त राजेश्वर पांडे से साढ़े चार लाख रुपए उधार लिए थे और मृतक दुबे पैसा वापस लौटाने में देरी कर रहा था। शनिवार को राजेश्वर ने विपिन को अपने घर पर बुलाया, जहां पैसों को लेकर दोनों के बीच में कहासुनी हुई। कहासुनी के दौरान राजेश्वर ने मटन काटने वाली छुरी से विपिन की बेरहमी से हत्या कर दी। हत्या के बाद राजेश्वर ने खुद कोलसेवाड़ी पुलिस को फोन करके इस पूरे वारदात की सूचना दी है और अपने आप को पुलिस के हवाले कर दिया है।
तीन सौ दो का मामला भी दर्ज हो रहा है। घटना ऐसी है कि आज दोपहर में दो बजे के करीब आ, इसमें जो आरोपी है राजेश्वर अद्या पांडे, उम्र छत्तीस छत्तीस साल, इसने पुलिस स्टेशन को फ़ोन किया था और पुलिस को ये बताया था कि मैंने मेरे घर पर मेरे दोस्त को मारा है। ऐसी जानकारी मिलने के बाद आ, हमारा बीट मार्शल वहाँ पर पहुँचे कि सही मामला क्या है, असली मामला क्या है, ये देखने के लिए बीट मार्शल वहाँ पहुँची। तो वहाँ पुलिस ने ये देखा कि ये जो आरोपी है राजेश्वर पांडे, ये अपने घर में था और उसी रूम में एक, एक इंसान, एक आदमी जख्मी इसमें था।